हुआ है तो आज हम लोग जो कि बहुत ही इंपोर्टंट चेप्टर स्टार्ड करने वाले हैं इस इंपॉर्टंड चेप्टर कानाम है इलेक्रिसीटी जैसा कि आप जानते हैं, current electricity जो है बहुत ही important हमारे लिए, वो importance जो है वो दो तरीके से होता है, एक तो इस तरीके से होता है कि जो chapter हम लोग पढ़ने वाले हैं, इस chapter के concepts आगे कई सारे chapters में use में होने वाले हैं, use में आएंगे, और दूसरा importance इसलिए है, आप जानते हैं कि हमा होती है, तो इसका जो concept है, वो हमें जानना बहुत ही जरूरी है, तो अभी तक हम लोग कई सारे current के बारे में जानते हैं, जैसे पानी बहता है तो लोग कहते हैं कि पानी की धारा बह रही है, current का हिंदी धारा होता है, तो यहां पर हम लोग current electricity की बात कर रहे हैं, इसलिए मै current की बात कर रहा है तो water current होता है wind current होता है हवा भी बहता है एक जग से दूसरी जगा वो भी एक तरह से धारा है पानी बहता है एक जग से दूसरी जगा वो भी एक धारा है और हम जिस current की बात कर रहे हम जिस धारा की बात कर रहे हैं उसमें charge flow करता है और इसलिए उसको current electricity करते हैं तो तीन तरह की धाराएं होती है एक तो होता है wind current wind current में हवा बहता है wind किदर flow करता है wind flow करता है हमेशा high pressure से low pressure के तरफ it flows from high pressure to low pressure तीक है जैसे यहाँ पर high pressure होने का मतलब यहाँ पर molecules जो है gas के या air के बहुत ही ज़्यादा है और एक जगह पर low pressure होने का मतलब वहाँ पर gases molecules का जो density है बहुत ही कम है बहुत कम molecules हैं वहाँ पर तो हवा जो है जो air है वो किदर flow करेगा high density से low density की तरफ high pressure से low pressure की तरफ है इस तरह से wind flow करता है तो उपर अगर water रहता है तो उसकी potential energy ज्यादा होती है नीचे अगर water रहता है तो उसकी potential energy कम हो जाती है तो water हमेशा high potential energy से low potential energy की तरफ भागता है तो इसमें कहते हैं water current flows from high potential energy level to low potential energy level यह potential energy actually potential से related होता है potential gravitation की बात करें तो gravitation में gravitational potential होता है और अगर हम लोग बात करें electric current की तो वहाँ पर एक जो है electric potential होता है तो potential के बारे में थुरा सा आगे हम लोग पढ़ेंगे अभी हम लोग बात कर रहे है potential energy की है ना potential energy जो है वो potential से ही related है ऐसा आप समझ सकते हैं अभी हालाकि आगे जाकर बहुत detail हम समझते हैं तो अभी उतनी तरह समझ में नहीं आगा अभी के वाद इतना हम समझेंगे कि यहां पर potential हमेशा इस point का potential ज्यादा है तो चौक को यहां रखूंगा तो यहां इसकी potential energy ज्यादा होगी है ना यहां पर potential कम है लो potential है तो इस चौक को यहां रखूंगा तो यहां पर इसकी potential energy कम हो जाएगी तो potential जो है space में किसी point के होते हैं और potential energy किसका होता है इस object का जैसे चौक है तो यह जो point है इसका potential मैं कहा रहा हूँ कि जादा है यहाँ पर potential कम है तो यह चौक को ले जाओंगा यहाँ पर तो चौक की potential energy यहाँ जादा आएगी यहाँ पर कम आएगी इसके और नीचे जाओंगा तो नीचे वाले points का potential और भी कम है तो चौक को नीचे ले जाओं वहाँ पर potential energy ज़ादा होगी, तो water current हमेशा high potential energy से low potential energy की तरा flow करता है, तो कह सकते हैं कि high potential से low potential की तरा flow करता है, ऐसे भी कह सकते हैं, अब आते हैं electric current पर, जिसके बारे में ये पूरा chapter, है ना, तो पहले हम लोग ये जानेंगे कि electric current होता क्या है, फिर समझाएंगे कि इधर flow क करता है है ना फिर उसकी वैलो कितनी होती है सारी ही जह हम लोग पाइंट करेंगे तो पहले जैसे मैंने कहा कि वीन करेंट में वीन व्लो होता है हवा बहता है गैस के जो मॉलकुल्स है वो फ्लो होते हैं वाटर करेंट में वाटर के मॉलकुल्स फ्लो होते हैं वह ऐसे ही electric current में charge flow होते हैं है ना लिखा है it is due to flow of charge तो electric current में charge flow करते हैं अब जैसे कोई conductor है यह conductor है तो actually में conductor है तो इसके अंदर current flow कर सकता है current कैसे flow करेगा क्योंकि इसमें charges flow करेंगे इदर ऐसे तो जब charge flow करेंगे तो इसमें current flow करेगा अब जो है current की value कैसे पता करते हैं तो खाल आता है कि electric current is measured as rate of flow of charge rate का मतलब होता है time rate यानि कि per second कितना charge flow करता है उसको हम लोग current कहते हैं तो इसका definition है वो यह है charge flowing per unit time क्यों क्या है t time में कितना charge flow किया है मैं कहता हूँ यह conductor है इस conductor का एक cross section है तो charge यहां से इधर की तरफ जा रहे है इस cross section को एक second में कितने charges पार किये है एक second में जितने charges पार करेंगे उसको हम लोग current करते हैं मैंने मान लिया कि यह Q charge हो है वो t time में पार किया है यह Q charge t time में यहां से पार किया है तो एक second में कितना पार किया होगा total charge by time interval तो यह हो जायागा एक second में कितना charge पार किया वो है current यहाँ पर लिखा है measured as rate of flow of charge rate हमेशा यहाँ पर time rate से मतलब है कि यहाँ कि per second पुशा गया है कि एक second में कितना charge flow करेगा वो हो गया current यहाँ पर लिखा भी है, Q is charge flown in time interval T through a cross section, यह ध्यान रखना है कि जैसे हवा है, air है, वो तो कहीं भी space में बैस सकता है, पानी है, पानी कहीं भी बैस सकता है, लेकिन जो charge है, charge होर जगा flow नहीं हो सकता, तो charge को flow होने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक conductor हो लेते हैं, और conductor के अंदर charges flow करते हैं, यह ना, तो conductor का एक cross section देखेंगे, तो इस particular cross section से एक second में कितना charge flow किया, वो हो गया current, उसे कोई भी cross section लेंगे, हर cross section से एक second में कुतना ही charge flow करता है, यानि जो current यहाँ पर आएगा, व तो ये तो हो गया कि charge का definition क्या है charge flowing per unit time ये होता है current current का ये definition हो गया अब current flow किधर करता है इसका direction किधर होता है तो इसके बारे में हाँ पर हमने बताया है direction of electric current is along the flow of positive charge अब positive charge जो है वो कुछ भी हो सकता है जैसे ions भी हो सकते हैं positive ions और opposite to flow of negative charge negative charge electrons भी हो सकते हैं और negative ions भी हो सकते हैं कहने का मतलब ये है कि जैसे मैं मैं मान लिया कि ये कोई conductor है तो इस conductor में हम लोग जो current की बात करते हैं जो conductor के अंदर flow करता है उसमें केवल electron flow करते हैं जैसे ये जितनी भी electricity flow करती है किसी conductor में उसमें electron flow करता है लेकिन कुछ ऐसे भी apparatus होते हैं जैसे कि electric sale होता है जो battery हम लोग उच्छ करते हैं torch में sale होते हैं तो sale के अंदर ions move करते हैं positive ions और negative ions तो उसमें बात करेंगे तो positive charge भी flow कर रहा है positive charge मतलब positive ion और negative charge भी flow कर रहा है लेकिन हम लोग यहाँ पर current electricity में जेनरली बात करेंगे conductor से जो current flow कर रहा हो उसकी तो conductor में केवल electron जो है वो flow करते हैं तो अगर मैं बात करूँ यह conductor है conductor में ग्या होगा कि इस conductor में अगर मैं कह दूँ कि यहाँ पर high potential है यहाँ पर low potential है यह electric current भी जो है वो high potential से low potential के तरफ flow करता है तो high potential है low potential है तो इसमें current flow करेगा इधर high potential से low potential के तरफ है ना और current इधर flow करेगा तो जैसा कि यहाँ बताया गया अगर electron है तो electron कि इधर चल रहा होगा electron उल्टा चल रहा होगा electron इधर चलेगा उसके opposite direction में current flow करता है तो electron जो है वो low से high potential के तरफ जाता है क्योंकि निगेटी चार्ज है अगर यहाँ पर positive charge होता तो वो high से low के तरफ जाता है positive charge high से low के तरफ जाता है high potential से low potential की तरफ, तो positive charge के direction में current का direction माना जाता है, या अगर electron है, जो कि negative charge है, तो वो low potential से high potential की तरफ flow करता है, तो electron का जो motion है, जो negative charge का motion, उसको just opposite direction के current माना जाता है, तो current का direction ऐसे decide करेंगे, अगर हमें current का unit पता करना हो, वैसे तो आपको पता होगा unit of current लेकिन यहां से find करेंगे जो formula मैंने बताया current का formula क्या बताया charge flowing power and time तो charge का unit होता है कुलंब और time का unit होता है second यहां पर इसका unit लिखेंगे charge by time यहांने कुलंब पर second और इसी को ampere भी कहा जाता है है ना तो current का जो unit है वो ampere में होता है अब हम बात करें electric current की तो जैसा कि अभी मैंने यहां पर बताया है ना और इधर क्या बताया इधर बताया था मैंने कि wind current high pressure से low pressure तरफ flow करता है water current high potential energy से low potential energy की तरफ flow करता है और यहां बताया अभी कि electric current है वो high high potential से low potential दर flow करता है वही चीजह यहाँ पर मैंने बताया है electric current flows from high electric potential to low electric potential मैंने बता कि potential दो अतर है के होते हैं अगर हम gravitation की बात कर जेसे water current के case में बात कर रहे थे तो water current के case में gravitational potential होगा gravitational potential energy होगा जबकि electric current के case में Electric Potential होगा ऑप Electric Potential Energy होगा ठीक है यह वाली Potential Energy different है जो Gravitation और Potential Energy हम देखते हैं यह सारी चीजे हैं हमें पढ़ने हैं फिर से 11th chapter में 12th chapter में अभी हमें के वहल इतना जाना है कि Potential और Potential Energy एक दुसरे से Related होते हैं और जहाँ पर potential ज़्यादा होता वहाँ पर ऐसे assume कर सकते हैं कि potential energy ज़्यादा होगी है ना तो electric current मैंने बताया कि high electric potential से low electric potential की तरब flow करता है high potential से low potential की तरफ flow करता है तो ये भी कहा जा सकता है कि ये ही high potential energy से low potential energy की तरफ flow करता है है ना तो इस तीनों current है वींड current या water current या electric current वहांसे हमने ये सीखा कि कोई भी जो flow हो रहा है जो changes हो रहे है सिस्टम में चाहे water flow कर रहा हो चाहे गैस के मोलेकल्स फ्लो कर रहे हो या चार्ज फ्लो कर रहे हो वो अपनी एनर्जी को घटाने के लिए फ्लो कर रहे हैं उनके पास एनर्जी ज्यादा है ठीक तो फ्लो किदर कर रहे हैं हमेशा हाई एनर्जी से लो एनर्जी के तरफ फ्लो कर रहे हैं ताकि अपन energy को घटाना है क्यों जैसे आप देख सकते हैं example कि जैसे पानी है है ना पानी को आप छोड़ेंगो तो हमेशा गड़े में क्यों जाता है वो इसलिए जाता है कि गड़े में जाने से उसकी potential energy घटती है है ना और अगर हम बात करें किसी लिक्विड रॉप की तो लिक्विड र अपनी एक surface energy होती है जो उसके surface area के directly proportional होता है उसका surface area जितना जादा होगा उसकी energy उतनी ही जादा होगी तो given volume के लिए अगर किसी लिक्विड का एक volume दे दिया जाए तो उतनी ही volume का अगर आप एक Q बनाएंगे एक सिलिंडर बनाएंगे एक स्फेर बनाएंगे तो आप दे स्फेरिकल शेप में surface area कम होता है तो surface energy कम हो जाता है surface energy कम हो जाएगा तो उसकी energy जो है liquid drop की कम हो जाएगी और इसी लिए इसी लिए जो है कर सकते हैं कि जो liquid drop है हमेशा spherical shape gain कर लेता है इसका मतलब यह है कि हर activity जो है अपनी energy को कम करने के लिए होती है energy कम होने से क्या होता है system stable होता है, तो stability के तरफ हर कोई जाना चाहता है, और stability के लिए ही activity यहाँ पर होती रहती है, तो बिल्कुल वही case जो है, यहाँ पर apply होता है, electric current के case में, यहाँ पर जो current है, वो हमेशा high energy से low energy के तरफ भागता है, तो यहाँ पर क्या ध्यान में रखना है, कि electric current high potential से low potential की तरफ flow करता है, अगर high और low नहीं हो, दोनों जग़ा potential बराबर हो, तो current flow ही नहीं करेगा, मतलब यह है कि current को flow करने के लिए potential difference जरूरी है, potential difference रहेगा, तभी तो एक तरफ से दुसरी तरफ current जाएगा, और इसी ले कहते हैं, कि potential difference between two points, यहाँ पर लिखा है, potential difference is required for current to flow, दो ends के बीच में यह से कोई conductor है, अगर उसमें current flow कराना हो, तो उसके दोनों end के बीच में potential difference होना चाहिए, वो potential difference आता कहां से है, potential difference जो है, वो battery से आता है, आप देखेंगे, कि हम लोग battery जोडते हैं, कोई ना कोई source जोडते हैं, तब जाकर के current flow करता है, तो source क्य करता है, वो battery क्या करता है, वो potential difference create करता है, जब high एक तरफ, एक तरफ low create कर देगा, तो charge flow करने लगेगा, और साथ में circuit भी complete कर देता है, circuit का मतलब यह हुआ, कि एक closed loop बन गया है, एक ऐसा रास्ता मिल गया है, electrons को घूमने के लिए, जो कहीं पर तूटा हुआ नहीं है, क्यो उसको घूमने के लिए रास्ता चाहिए हवा से होगे जाएगा नहीं होतों, तो इसलिए हमें चाहिए closed loop बनाना पड़ेगा, तब जाकर current flow करेगा, उस closed loop में, उस closed loop में battery होगा, कोई register होगा, capsiter, inductor, switches होते हैं, galvanometer, ammeter, voltmeter, कई सारी चीज़े हम लोग जोडते हैं, इन्हीं सब को हम लोग बोलते हैं current elements, यह सारे elements जो है, उस circuit के अंदर होते हैं, और circuit क्या है, वही closed loop एक बनना है, ऐसे सारे elements उसी में जुड़े होंगा कही ना कहीं, लेकिन एक जो है, कहीं भी उसमें जो है, वो cut नहीं होना चाहिए, point टूटना नहीं चाहिए, connection हमेशा बने रहना चाहिए, तब जाके उसमें current या charge लगतार continuously flow करता रहेगा, तो वो होगया circuit के बारे, है ना, तो हमने का, कि current को flow कराने के लिए potential difference maintain करना ज़रूरी है, और वो potential difference maintain करने का काम कौन करता है, battery, जैसे यह conductor है, यहाँ पर मैं battery जोड़ दूँगा, ऐसे, है ना, यह battery का symbol है, आग बैटरी का यह positive plate होता है, यानि higher potential माना जाता है, battery का यह negative plate है, यानि lower potential माना जाता है, तो lower वाले को यहाँ पर जोड़ दिया, यहाँ का potential low हो जाएगा, high वाले को यहाँ पर जोड़ दिया, positive plate को, तो इसका potential high हो जाएगा, तो बैटरी का यहाँ पर जो potential difference है, यह हमेशा fixed र रहेंगे पूरे लूप में है ना ऐसे घुमते रहेंगे तो अब हम लोगों कि यह जानना होगा कि एक्चुली मैं potential difference की value कैसे calculate करते हैं कोई बहुत दो point देदे जैसे यह point है यह point है इसके बीच में potential difference कैसे पता करेंगे अगर मैं कहता हूँ कि यह point है और यह point B तो यहां से यहां तक का potential difference कितना होगा तो potential difference का definition यह कहें कि उसका value कैसे calculate करेंगे उसके लिए definition यहां बताया यह बताया है potential difference between two points is defined as work required to move one Coulomb charge from one point to other मतला इन दोनों points में से जो है एक point से दुसरे point तक one Coulomb charge को ले जाने में हम जितना work करते हैं वही potential energy होती है तो potential difference यानि उसको 20 लिखते हैं यह होता है work done per unit charge एक point से दुसरे point तक ले जाने में हम जितना work करेंगे एक कुलम charge को ले जाने में वो potential difference के equal होता है potential difference जो है उसका unit होता है देखेंगे यहां से work का unit होता है joule और charge का unit होता है कुलम तो जो potential difference है उसका unit joule पर कुलम भी कह सकते हैं और इसी को volt भी कहा जाता है है तो हम लोग जो बोलते हैं voltage या volt वो volt क्या है वो potential difference की value बताता है तो यह तो हो गया potential difference अब आगे हम लोग सीखेंगे कि जो electric circuit होते है electric circuit में क्या होता है किस तर से current flow करता है कौन-कौन से elements होते हैं यह सारी चीज़े आगे हम लोग सीखेंगे